कभी-कभी ऐसा होता है कि जो हम सोचते हैं उसके अनुकूल होता नहीं है और उसके अनुकूल जब होता नहीं है तो हम उससे दुखी हो जाते हैं ऐसा ही NEET के result में देखने के लिए आया है B23 का जब NEET का result आया है उसमें इतने high rank गई है जिसके बारे में कभी सोचा भी नहीं था लेकिन जिन students ने अपना धहरिये बना के रखा है उन students के लिए तो कोई problem नहीं है लेकिन जो students अपना patience खो देते हैं उनके लिए यहां पर problem हो जाती है हम यही मान लेते हैं कि यह ऐसा result क्या आगया हमारा तो सब कुछ खतम हो गया लेकिन ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है अभी आपके पास में भहुत कुछ बाकी है आप भहुत कुछ कर सकते हैं और पहले वाले students ने किया भी है इन में काफी सारे ऐसे students है जिनके अच्छे marks हैं लेकिन पिछली बार वो आपकी तरह ही निरास होए थे और इस बार अच्छा स्कोर करके गई है अच्छा स्कोर किया है उन्होंने तो आपको भी निरास नहीं होना है अगर जिन students के marks कम है उनको दुखी नहीं होना है वो अगली बार अच्छा स्कोर कर सकते है ये example है उन students के लिए जिन्होंने पिछली बार जिनके कम marks थे और उन्होंने इस बार अच्छा स्कोर किया है तो जिन candidates के अच्छे marks हैं अच्छी rank है उनको congression और जिनके अच्छे marks नहीं आए है उनको जरा भी tension लेने की आवश्यक्ता नहीं है अभी समय है आपके पास में एक साल और तैयारी करके अगली बार अच्छा स्कोर कर सकते हैं इसमें कोई दोराई नहीं है आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे category wise कटोप क्या रह सकती है रजल्ट आने के बाद में इसमें पूरा analysis के साथ में मैं आपको बताऊंगा कि कितनी कटोप रह सकती है category wise क्योंकि अभी हमारे पास rank आ चुका है तो आईए मैं हरसाई चोपडा आपका हमारे YouTube चैनल चोपडा education पर स्वागत करता हूँ और सबसे पहले हम एक बार marks और rank के बारे में देख लेते हैं जो 695 पर 2023 में all India rank है वो 525 है जबकि 22 में 200 थी तो आप ये comparison देख सकते हैं 23 का 22 के साथ में ये मैंने यहां पर दिखा दिया है इसके बाद में 610 इस साल के लिए उनकी ओल इंडिया rank है 23,520 और फिछली सालती 16,807 600 पर अपकी बार 29,000 rank आई है जबकि फिछली बार 21,100 60 rank थी यानि कि 9,000 का 600 marks पर अभी difference आ रहा है तो ये इस परकार से पूरा data आप देख सकते हैं जो बाकि आपने data देखना है मेरे पास जो marks अवेलेबल थे उनकी rank मैंने यहां दिखाई है बाकि आप data NTA का जो notice आया है उसमें भी marks और rank दिखाया गया है तो काफी marks और rank आपको वहां से मिल जाएंगे तो इस परकार से आप एक बार देख सकते हैं कि कौन से marks पर कितनी rank है और ये इस बात का आपको पतद सली गया होगा कि इस बार rank काफी high रही है जब rank हाई रही है तो कटोप भी हाई रहेगी तो यहाँ पर हम category wise expected कटोप की बात कर लेते हैं कि result के बाद में क्या कटोप रहेगी तो इसमें जो हमने consider किया है उसमें सबसे पहले All India Rank यानि कि All India Rank क्या रही है candidates की उसको यहाँ पर consider किया है यहाँ पर difficulty level of cushion paper इस All India Rank में मर्ज हो गया है क्योंकि उसके बाद हमारे पास में All India Rank आ गई तो उस All India Rank के according ही हम ये data देखेंगे कि किस परकार से कितनी कटोप जा सकती है कौन सी category में कितनी marks पर college मिल सकता है last round में last college मैं आपको यहाँ पर round wise कटोप बताऊंगा first round में क्या रह सकती है second round में कौन सी category में क्या रह सकती है mop up round में और stay vacancy round में क्या कटोप रह सकती है इसमें दूसरा जो factor यहाँ पर हम लेंगे वो seat increasing का लेंगे यानि कि इस बार भी काफी सारी seat इंक्रीज हो रही है पिछली बार भी काफी सारी seat इंक्रीज हुई थी और कितनी सारे candidate अपेड हुए हैं इस exam में तो यहाँ पर हम यह तीन factors को लेकर के यह कटोप हम यहाँ आपको predict करेंगे कि category wise क्या कटोप रह सकती है तो कटोप बताने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो All India Quota, State, I.U.S, Veterinary सभी के लिए book अवेलेबल है इसको आप हमारे इस वीडियो के description box से ही या फिर हमारी website www.chopda.education.in से download कर सकते हैं, आप हमारी paid service भी ले सकते हैं इसमें खास बात यह है कि इसमें 2023 के लिए choice list दी गई है कि आपको कैसे choice फिल करनी है इसके बाद में इसमें bond की detail category wise कटोप दी गई है first round, second round, सभी rounds की और इसमें state quota की book में भी ये सारी facility है state की counseling procedure के बारे में समझाया गया है इसमें जो open state से उसकी fees, seats, cutoff के बारे में भी समझाया गया है तो ये आपके लिए काफी helpful रहेगी अब बात करते हम यहाँ पर cutoff की तो cutoff की अगर हम बात करें तो first round में you are category के लिए जो cutoff जा सकती है वो 615 cutoff जा सकती है first round के लिए first round के लिए 615 cutoff जा सकती है यहाँ पर all India rank आप देख सकते हैं जो मैंने आपको पहले उपर rank भी बताया 615 marks पर कितनी all India rank है तो आप वहाँ से all India rank देख लें या फिर जो NTA ने notice दिया है result के बाद जो notice दिया है उसमें भी काफी सारे marks पर काफी सारी rank दी गई है तो आपको यह पता लग जाएगा 615 पर कितनी rank है और कहां तक selection हो सकता है तो first round में 615 rank का selection हो सकता है यहाँ पर शोरी marks का selection हो सकता है यहाँ पर अभी second round की बात करें तो यहाँ 610 610 पर selection हो सकता है second round में मौपप round में यूर केटेगरी के लिए 606 marks पर selection हो सकता है मौपप round में और last round 605 याने की 26,000 जो rank है यूर केटेगरी की वहाँ तक selection होने की possibility है 26,000 All India rank All India 15% कोटा के लिए selection होने की possibility है यूर केटेगरी में 605 last round में अब बात करें EWS की तो 600,1 first round में इतना जा सकता है इसमें कटोफ क्योंकि first round में EWS और यूर में डिफेंस रहता है बाद में तो ये डिफेंस नहीं रहता है लेकिन first round में ये डिफेंस ज्यादा रहता है इसके बाद में 606 second round में जा सकता है और mop up round में 603 marks पर कटोफ जा सकती है और 604 marks पर शोरी यहाँ 605 है गलती से मैंने यहाँ लिख दिया है 3 तो यहाँ 605 पर जा सकती है कटोफ और 604 last round में कटोफ जा सकती है यहाँ पर अब बात करें हम OBC category की तो OBC category में 613 पर कटोफ जा सकती है first round के लिए second round के लिए 609 पर जा सकती है mop up round के लिए 606 पर जा सकती है और last round में 605 पर कटोफ जा सकती है OBC category की SC की बात करें तो 500 यानि 1,00,00 रिंग तक first round में कटोफ जा सकती है 483 second round में जा सकती है 478 third round में जा सकती है mop up round में और 475 last round में कटोफ जा सकती है यहाँ पर अब बात करते हैं ST category की तो ST category में 476 से first round की कटोफ जा सकती है ST category की 465 second round की कटोफ जा सकती है 447 मोप up round की कटोफ जा सकती है और 445 जा सकती है ST category vacancy round की तो यह expected cut-off है जो मैंने आपको बताई है वो expected cut-off है अब इसमें थोड़ा सा effect पढ़ सकता है college और भी open होंगी और भी seats increase होंगी उसका भी यहाँ इसमें effect पढ़ सकता है इसके बाद में states के student अपने state में ज़्यादा seat ले रहे हैं high cut-off ओले जो states हैं उनमें ज़्यादा seat ले रहे हैं तो उसका भी फरक पढ़ता है तो इस परकार से यह cut-off रह सकती है last round तक first round की second round की mop up round की तीनों की मैंने आपको expected cut-off बता दी है काफी high rank गई है high rank जाने का मतलब यह है कि अभी जो क्यूसन पेपर आया है क्यूसन पेपर में एक कैमिस्ट्री ही थोड़ा hard था बाकी easy portion था biology और physics का इसके बाद में जो man है वो पिछली बार का backlog है वो काफी ज़्यादा था backlog का मतलब पिछली बार जो 595 से लेके 500, 450 ये marks वाले बच्चे काफी ज़्यादा थे इसकी वज़े से भी ये ओल इंडिया rank increase हुआ है एक चीज हमने जब से देखा है ये क्यूसन पेपर में जब से ये B part आ रहा है यानि कि optional क्यूसन आ रहे हैं 15 क्यूसन आ रहे हैं उसमें 10 क्यूसन करने होते हैं तो इसमें तक्रिबन स्टुडेंट की ये 10 क्यूसन सही हो जाते हैं उससे भी ये cut off काफी increase हो रही है ये 3 साल से ऐसा हो रहा है और इनी 3 साल उसे पेपर का लेवल भी ठीक होते हुए cut off थोड़ी सी ज़्यादा जा रही है तो ये ही कारण है इसका ये ही रीजन है कि स्टुडेंट के काफी अच्छे माक्स आ रहे हैं पार्ट B की वज़े से भी काफी अच्छे माक्स आ रहे हैं तो ये increase हुई है अभी किसी भी स्टुडेंट को परेशान होने की ज़रुत नहीं है जिन्दगी में अभी भूछ सारे मोके हैं आप भूछ कुछ कर सकते हैं यही आपकी ये जो दोड है वो खतम नहीं हुई है अभी आप आगे ओर दोड लगा सकते हैं और जो आदमी ठोकर खाके गिरता है उसी को दोडने में आगे मजाता है और आनंद की अनुभूती भी उसको बाद में काफी होती है जिन्दगी भर के लिए कि मैंने ठोकर खाखा करके दोड लगाई है और उस दोड में मैं अवल आया हूँ तो इसमें ज्यादा आपको दुखी होने की जुरत नहीं है आप इस बार और फिर दुबारा तयारी करके अगली साल अच्छा स्कोर कर सकते हैं अच्छे थे जिनका अश्चा स्कोर आया है पिछली बार भी उनके साथ ऐसा हुआ था जो आपके साथ हुआ है कम इस स्कोर आया है उन बच्चों के लिए ही दूसरा आपके पास में जिनका कम स्कोर है आपके पास opportunities यह है कि आप अधर कॉर्सेज में admission ले सकते हैं जैसे ये course करते अच्छे marks आए हैं इसमें तो आप इसमें ये category wise cutoff मैंने predict की है आप इसके according देख सकते हैं कि आपका कहां पर selection हो सकता है आपको रुखना चीए या नहीं रुखना चीए cutoff क्योंकि हम जो सोच रहे थे कि cutoff 595 तक चली जाएगी लेकिन ऐसा rank आने के बाद ऐसा मैसू नहीं हो रहा है ये cutoff general category की 605 के nearby last round तक रहने की possibility है इसके बारे में और कोई update मिलेगा तो हम आपको inform कर देंगे आप हमारे चैनल को subscribe करके रखें क्योंकि इस परकार की information हम लेके आते रहते हैं ये चैनल आपके लिए जब आप MBBS करेंगे तब भी काफी काम आएगा और अभ MBBS related भी हमारे पास में information रहती चैनल पर upload करते अधर information भी हम नीट related upload करते रहते हैं तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जय हिंगे